दबदबा है और दबदबा रहेगा। brijbhushan singh का यह बयान था कि उसके बाद पहलवान जगत की दुनिया में खलबली मच गई और साक्षी मलिक ने उसी शाम पहलवानी से संन्यास ले लिया। इसके बाद कुछ दिन के बाद बजरंग पूनिया भी अपना पद्मश्री अवार्ड PMO के बाहर छोड़कर चले आए। लेकिन इन सब के बाद अब एक और बड़ा कदम, एक और बड़ी घटना हुई है जिसने सबको दहलाकर सबको सन्न कर दिया है। जी हां, हम बात कर रहे हैं विनेश फोगाट की। आज विनेश फोगाट PMO दफ्तर के बाहर कर्तव्य पथ पर पहुंची, जहां पर वे अपने अर्जुन अवार्ड को वापस करने के लिए पहुंची थी। आज शाम के समय कर्तव्य पथ के करीब जब विनेश फोगाट पहुंची तो उनके हाथ में अपना जो अर्जुन अवार्ड था वो लिए हुए थी और वो PMO दफ्तर की तरफ बढ़ रही थी। इस दौरान कर्तव्य पथ पर सुरक्षा जवानों ने उनको रोक लिया और आगे जाने से मना कर दिया, जिसके बाद उन्होंने कहा कि ये दिन किसी भी खिलाड़ी के जीवन में ना आए। देश की महिला पहलवान सबसे बुरे दौर से गुजर रही हैं।
हालांकि हाल के दिनों में जिस तरीके से wresling फेडरेशन का चुनाव हुआ, फिर सरकार ने इस फेडरेशन के चुनाव को रद्द किया, आपको उसके बाद एक और कमेटी का गठन किया गया। बावजूद इसके कहना है कि आप सरकार भले ही कहे कि खिलाड़ी के साथ है, लेकिन सरकार खिलाड़ियों के कितने साथ है ये देश देख रहा है।
आप आ जाओ साइड में आ जाओ।
मैं इंसाफ चाहती हूँ और इंसाफ की मांग को लेकर मैं यहाँ पहुंची हूँ। इस वक्त आप देख सकते हैं कि
तो हम वहाँ पता कर लेते हैं, हम
विनेश फोगाट यहाँ पहुंची हैं, उनके साथ कुछ और लोग भी हैं।
वहाँ पता कर लेते हैं कि क्या
दिल्ली पुलिस और जो तमाम जो यहाँ के अधिकारी हैं वो इनसे बात कर रहे हैं।
बता दें कि 22 दिसंबर को बजरंग पूनिया ने अपना पद्मश्री अवार्ड लौटा दिया था। बजरंग पूनिया ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को उस दौरान चिट्ठी भी लिखी थी। उन्होंने कहा था कि मैं अपना पद्मश्री पुरस्कार प्रधानमंत्री जी को वापस लौटा रहा हूं। कहने के लिए बस मेरा ये पत्र है, लेकिन मेरा स्टेटमेंट है। बजरंग पूनिया ने अपना पद्मश्री साक्षी मलिक के संन्यास के ऐलान के बाद लौटा दिया था। दरअसल इस पूरी कहानी में मामला क्या था वो भी जान लीजिए। तो जैसे ही wresling फेडरेशन ऑफ इंडिया के चुनाव में brijbhushan singh के करीबी sanjay singh बबलू ने जीत हासिल की, उसके बाद vinesh phogat, बजरंग पूनिया और साक्षी मलिक समेत कई रेसलर नाराज चल रहे थे। ये रेसलर काफी समय से बृजभूषण के खिलाफ प्रदर्शन भी कर रहे थे। इन सभी ने मांग की थी कि रेसलर फेडरेशन का जो अध्यक्ष हो वह बृजभूषण या उसके जानकार या फिर उसके करीब का कोई व्यक्ति ना हो। हालांकि sanjay singh के नेतृत्व में भारतीय कुश्ती संघ की नवनिर्वाचित कार्यकारिणी को खेल मंत्रालय ने फिलहाल निलंबित कर दिया था। मंत्रालय ने अपने फैसले में कहा था कि wfi ने मौजूदा नियमों के प्रति पूरी तरीके से उपेक्षा दिखाई है। आधिकारिक विज्ञप्ति में खेल मंत्रालय ने कहा था कि राष्ट्रीय प्रतियोगिताओं की घोषणा जल्दबाजी में की गई और उचित प्रक्रिया का पालन नहीं किया गया। खेल मंत्रालय ने हवाला दिया था कि जो कुश्ती संघ का निर्वाचन हुआ उसके बाद जिस तरीके से जो आयोजन होने थे उसका ऐलान किया गया वो अनुचित तरीके से किया गया।
खेल मंत्रालय का कहना था कि जो गवर्निंग बॉडी होती है उसमें एक तिहाई लोगों का बोर्ड मेंबर्स का होना जरूरी है, उसके बाद ही जो अध्यक्ष है इस बात का जो आयोजन होता है उसका ऐलान कर सकता है। लेकिन जैसे ही चुनाव हुए उसी दिन sanjay singh ने इस बात की घोषणा कर दी थी कि दिसंबर के अंत में सारे जो आयोजन हैं, खेल के आयोजन हैं, वो अपने शुरू हो जाएंगे, जिसको लेकर खेल मंत्रालय अपनी नाराजगी व्यक्त की थी। फिलहाल दोनों तरफ से अपने अपने दावे हैं, अपने अपनी खींचतान है। इस तरह एक तरफ जहां sanjay singh हैं वो अपने दावे कर रहे हैं, कोर्ट जाने की बात कर रहे हैं, तो जो खिलाड़ी है वो sanjay singh के निलंबन, जो कमेटी थी नवनिर्वाचित कमेटी, उसके निलंबन के बाद कुछ उन्होंने प्रतिक्रिया, पॉजिटिव प्रतिक्रिया दी थी, लेकिन इसके बाद अब फिर से विनेश फोगाट का अपने अवार्ड को लौटाना एक चौंकाने वाली बात है। बाकी आपका इस खबर पर क्या कुछ कहना है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए और देखते रहिए UP Tak.